हेगाईस हाव यू आल सो यह बात तो बिल्कुल सच है कि जो BTS members है उन्हें टाइम टू टाइम किसी ना किसी आइडल के साथ शिप किया जाता है बोला जाता है कि उनकी कोई सेक्रेक्ट जी एफ है या हम कहले कि बी एफ है वैल येस जब से जो ब्लैक पिंग की जी सु है उन्ह सीन था ना कि वो बी एफ या जी एत नहीं बना सकते है ये मतलब इस पे से लोगों का तो विश्वास उठ गिया है वैल या I'm gonna tell you कि जंकुक ने क्या खुछ से आके बताए है कि उनकी जी एफ है क्या उन्होंने भी ब्लैक पिंग की जो जी सु है उनके जैसे अपनी जो उन कर रिलेशन्शिप है उन्हें जंकुक ने रिवेल कर दिया है वैल येस मैं आपको बता दू कि अभी से कुछ टाइम पहले आपने देखा होगा कि ऑनलाइन बहुत ही जादा ये न्यूज दिखाई देर रहा है कि जंकुक इस इन रिलेशन्शिप वो रिलेशन्शिप में ह है और उनकी एक गल्फ्रेंड है और किसिंग सीन वाला तो आपने बहुत फोटोस देखनी होंगे I'm sure किसिंग फोटोस को देखनी होंगे इसमें ऐसा बताया गया है कि वो जंकुक है वैल ऐसा हुआ नहीं आस तक कि कोई भी के-पॉप आइडल like I mean जो जंकुक या कोई और मैंबर से उन्होंने खुल के अपने रिलिशन्शिप पे अपने डेटिंग पे ऐसे बात की है जैसे कि जंकुक ने किया वैल या मैं आपको बता दूं कि अभी जंकुक से जब ये क्योशन पूछा गया था कि क्या आपकी जीएफ है क्या आपकी गल्फ ट्रेंड है तो जंक आपको बता ही है कि जंकुक इन दिनों बहुत ही ज्यादा बीजी है अपने प्रोजेक्ट को लेकर वहीं पर उनसे काफी क्योशन्स और आंसर्स की जार रहे है और आप मिजे कॉमेंट में बता सकते हो कि आपको जंकुक के जो न्यू प्रोजेक्ट वो देखने में कैसे बोला भी है कि बहुत ज्यादा अनकमफिक्टेबल है लेक उनसे कोशन क्यों पूछा गया है एंड येस सच में जंकुक की परसनल लाइफ में या बांकी परसनल लाइफ में को ज्यादा ही आमीज जो फैन से घुसने लग लग दी है जंकुक के बार में तो हम अगर बात कर तो बहुत ज्यादा उनके घर में खाना भिजवा देती है लेक बहुत सी ऐसे अन्यूजवल चीज़ें जिसके चलते जंकुक ने लाइफ में आके भी बोला कि वो भी इनसान है वेल गाइस आप मुझे कॉमेंट में बताओ के आपको जंकुक का ये जवाब कैसा लगा और कि उनकी कोई भी जीएफ नहीं है या है वी तो इसमें पैंस को इतना ज्यादा तांग छांक तो नहीं करना चाहिए अल आपके इस पे क्या कहना है यू कैनल में दे कॉमेंट शेक्शन थैंक्यू